Hello guys, welcome to Easy Way Study. I hope आप सभी अच्छे होंगे। इससे पहले आपने चैन ड्राइव की क्लास देखी होगी। आप अभी अपने बात करेंगे गियर्स के बारे में कि गियर्स क्या होते हैं, ठीक है। और उसके बाद में अपने बात करेंगे गियर ड्राइव्स के बारे में, ठीक है, कि एक गियर से मिलकर दूसरे गियर को कैसे चलाया जाता है, वो अपने गियर ड्राइव्स में पढ़ेंगे, कितने प्रकार के होते हैं, उसको एक अलग वीडियो में लेके आएंगे। अब अपना सेशन आधे घंटे का ही रखेंगे एक दिन में। मैं कोशिश करूंगा, देखो अगर ऐसा होता है कि एक घंटे का अगर आप कहते हो मैं एक घंटे का रखूंगा, पर मेरी कोशिश यही है कि अब से अपनी सेशन जो है वो सिर्फ आधे घंटे का हो और एक दिन में दो वीडियो आधे आधे घंटे 40-40 मिनट की मैं डाल दिया करूँ। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुझे ये फील होता है कि एक घंटा कोई भी बच्चा नहीं रेगुलर पढ़ सकता, तो उसको अपने क्यों ना एक दिन में दो वीडियो डाल दें। कंसेप्ट उतना ही आएगा आपके पास कि एक घंटे की वीडियो ही आएगी, पर उसको दो हिस्सों में अपने बदल देंगे। सबसे पहले बात करते हैं गियर और गियर ड्राइव पर। सबसे पहले समझते हैं कि गियर का यूज क्यों करते हैं अपने, मतलब किस कारण से। वही सेम कंसेप्ट है, ठीक है। क्या कंसेप्ट के लिए कि बेल्ट में स्लिपिंग से बचाव के लिए, ठीक है। बेल्ट में स्लिपिंग से बचाव के लिए अपने क्या करते हैं, गियर्स का यूज करते हैं। इस बात को आप समझ लेना। गियर ड्राइव में अपने ये बातें नहीं करेंगे, गियर ड्राइव ही समझ लो एक प्रकार से कि मतलब आपको गियर ड्राइव या गियर के मैं आपको एडवांटेज डिसएडवांटेज भी बता दूंगा, लाभ हानियां भी बता दूंगा, क्यों उसका प्रयोग करते हैं वो भी बता दिया। बहुत कम डिस्टेंस होती है, वहां पर अपने क्या करते हैं, गियर्स का यूज करते हैं। अब मैं बात करता हूं एडवांटेज की। एडवांटेज लाभ के बारे में बात करता हूं, किसके, गियर्स के बारे के लाभ क्या क्या होते हैं। सबसे पहले लाभ फिर हानियां देखेंगे। गियर्स क्या होते हैं आप इस चीज को समझ लेना, मतलब आपको ये इस प्रकार के गियर होते हैं, ठीक है, ये गियर है। इस बात को आपने जो सिंपली आप जिस चीज को जानते हो, आप इस चीज को जानते हो कौन से प्रकार का है वो अपने आगे बात करेंगे, इस पर प्रकार का है ये वैसे, परंतु अपने उस चीज के बारे में आगे बात करेंगे। ये गियर को आप जानते हो, इसके एडवांटेज इसके डिसएडवांटेज अपने देखते हैं। जो सिंपली आप किसी गियर के बारे में जानते हो उस चीज के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले इसका लाभ क्या है, it transmitted exact velocity. हाँ, क्या करता है ये, velocity ratio. ये क्या करता है, यह पूरा एक एग्जैक्ट वेलोसिटी रेशो प्रोवाइड करता है, मतलब इसमें किसी प्रकार की कोई भी हानियां नहीं होती। हानियां इन the sense ना इसमें स्लिप होगी ना इसमें क्रीप होगी, ठीक है। ये हानियां ही होती हैं एक बेल्ट की, उस प्रकार का कोई भी हानि नहीं होती। यह ट्रांसमिट मतलब संचरित करता है, ठीक है। एग्जैक्ट मतलब एक प्रॉपर वेग अनुपात को, एग्जैक्ट मतलब आप प्रॉपर वेग अनुपात को ये क्या करता है, संचरित करता है। कौन, गियर ड्राइव के द्वारा अपने एग्जैक्ट वेलोसिटी रेशो प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि उसमें किसी प्रकार की कोई भी हानियां नहीं होती। हानियां इन the sense slip या क्रीप वगैरह नहीं होती, इसलिए वो एग्जैक्ट वेलोसिटी रेशो अपने को प्रोवाइड करता है। दूसरा याद रखेंगे, यह लार्ज पावर को संचरित करता है, ठीक है, संचरित करता है। इस बात को भी आप ध्यान में रखेंगे कि लार्ज पावर अधिकतम ऊर्जा मतलब अधिक ऊर्जा को ये क्या करता है, ट्रांसमिट करता है, संचरित करता है। कौन, गियर ड्राइव के द्वारा अपने अधिक ऊर्जा संचरित कर सकता है। सी की बात करूं तो इसकी जो दक्षता होती है, दक्षता जिसे अपने इंग्लिश में एफिशिएंसी क्या कहते हैं, वो क्या होती है, वो हाई होती है, वो उच्च होती है। इस बात को भी आप ध्यान में रखेंगे। और डी का इसकी बात करूं, एक कॉम्पैक्ट लेआउट होता है, ठीक है, मतलब अपने आसान भाषा में कॉम्पैक्ट मतलब एक आसान लेआउट होता है। ये नहीं है कि आपको बहुत ज्यादा कोई नॉलेज चाहिए इस चीज के लिए, ठीक है। एक कॉम्पैक्ट, एक अच्छा मतलब अच्छा तो मैं क्या एक टेक्निकल वर्ड्स में ये एक छोटा पैकेट और बड़ा धमाके वाली चीज हो सकती है ये, कि मतलब एक कॉम्पैक्ट लेआउट होता है। एक यार इसको प्रॉपर एक मैं आपको वर्ड में नहीं समझा पा रहा हूँ, हालांकि आप मेरी बात समझ रहे होंगे कि कॉम्पैक्ट लेआउट मतलब क्या होता है, ये बात आप समझ गए होंगे कि इसमें कोई ज्यादा गणित वाली बात नहीं होती है। एक छोटे से एरिया ये घेरता है, ज्यादा एरिया नहीं घेरता, इस प्रकार का इसका लेआउट होता है, ये बात आप समझ। आगे मैं बात करता हूं इसके डिसएडवांटेज के बारे में। एडवांटेज ऑफ गियर, ठीक है, हाँ, हानियां के बारे में, हानि के बारे में अपने डिस्कस करते हैं कि क्या क्या इसके अंदर हानियां हो सकती हैं। सबसे पहले गियर को बनाने के लिए, सुनते रहना, गियर को बनाने के लिए अपने को क्या है, स्पेशल टूल्स, एस नहीं आएगा, टूल्स एंड इक्विपमेंट इक्विपमेंट चाहिए होते हैं। मतलब गियर को बनाने के लिए अपने को स्पेशल टूल्स और इक्विपमेंट चाहिए, क्योंकि थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है अपने जब इसकी टर्म्स वगैरह पढ़ेंगे, नोमेनक्लेचर ऑफ गियर पढ़ेंगे, ठीक है, नामांकन जिसे अपने कहते हैं वो पढ़ेंगे, इसके नाम वगैरह पढ़ेंगे, तब आपको थोड़ा स्ट्रक्चर समझ आएगा कि इसको बनाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। दूसरा, यदि गियर में कोई एरर, ठीक है, एरर मतलब कोई गलती होती है तो उससे वाइब्रेशन का एक अपना मतलब पॉइंट भी क्लियर हो गया, और सॉरी कोजेज तो लिख रहा हूँ, वाइब्रेशन और नॉइज उत्पन्न होगी, ठीक है। वाइब्रेशन का एक पॉइंट भी क्लियर हो गया। बी नंबर आपसे पूछा मतलब अपने सिलेबस में कोजेज ऑफ वाइब्रेशन, मतलब वाइब्रेशन के उत्पन्न होने के कारण क्या है, तो आप गियर में ये चीज याद रख लेना कि गियर में यदि गियर के लेआउट में उसको बनाने में किसी प्रकार की गलती हो जाएगी तो उससे वाइब्रेशन और नॉइज क्या होगी, उत्पन्न होगी, इस बात को ध्यान में रखना। अब मैं बात करता हूँ कुछ इस चीज को समझ लेना और लिख भी लेना, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जा सकता है। क्लासिफिकेशन ऑफ गियर, ठीक है, क्लासिफिकेशन ऑफ गियर मतलब वर्गीकरण, वर्गीकरण ही होता है ना मेरे ख्याल से, ठीक है। सबसे पहले किसके अनुसार, तो अपने देखते हैं according to the position of axis of the, मतलब शाफ्ट के अक्ष की स्थिति के अनुसार अपने सबसे पहले देखते हैं कि कितने प्रकार के गियर्स होते हैं, उस चीज को अपने देखेंगे। चलता हूं, सबसे पहले बात करता हूं मैं पहले गियर के बारे में। इसके बारे में पूछा भी क्या जाता है मैं वो भी बताता हूं कि ये समानांतर या कोप्लानर होते हैं, एक ही कक्ष में या एक ही प्लेन में, प्लेन को अपने कक्ष ही कहते हैं शायद, मेरे को देख लेने दो। हाँ, समानांतर होते हैं और एक ही कक्ष में, ये वगैरह पूछा जाता है, तो उसके बारे में मैं देखता हूँ क्योंकि मैं हिंदी अपने साथ में लिख के रख के बैठता हूँ इसलिए। सबसे पहले बात करूं मैं, ये है स्पर गियर। कौन सा गियर है? ये है स्पर गियर। ये है आम जिंदगी, वही बात है ना, तो हिंदी में इसको कहते हैं स्पर गियर।
फिगर समझ आ रहा है? फोटो लेने का रीजन ही यही था कि आपको आसानी से मैं इस बात जो इनके बातें हैं वो समझा सकूं, ठीक है, आपको किसी प्रकार का कोई भी दिक्कत परेशानी ना हो। यहां पर शाफ्ट लगी होगी दोनों के, ठीक है, इस बात को समझ लेना। ये जो शाफ्ट होगी ये एक दूसरे के क्या होगी, समानांतर होगी। तो मतलब सबसे पहला पॉइंट क्या है, स्पर गियर क्या होता है, एक कि जो शाफ्ट होती है वो पैरेलल होती है, सब मतलब ये बात याद रखेंगे, पैरेलल या समानांतर होती है, ठीक है, समानांतर शायद ऐसे ही लिखा जाता है। दूसरा, यह एक ही मतलब प्लेन पर, प्लेन को आप जो भी आप यार हिंदी में थोड़ा देख लेना कि ये कोप्लेनर होती है, समानांतर and coplanar shaft connected by gears, ठीक है। ये बात आप याद रखोगे कि स्पर गियर कैसा होता है, पैरेलल और कोप्लेनर होता है। इस बात को ध्यान में रखना, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है कि स्पर गियर कैसा होता है, तो वो पैरेलल और कोप्लेनर होता है, इस बात को ध्यान में रखना। इतनी बात समझ के देखना, हेलिकल स्पेयर आएगा, सॉरी स्पेयर क्या आएगा, हेलिकल गियर आएगा आगे, ठीक है, हेलिकल गियर के बारे में पढ़ेंगे। तो उससे पहले एक बात देखना कि यहाँ पर ये जो टूथ है ना, जो इसके दांत हैं, टूथ है जो, ठीक है, वो क्या है, वो 90 डिग्री पे है, मतलब वो क्या है, सीधे हैं, ठीक है। इस बात को भी ध्यान पे रख लेना, इस बात को ध्यान में रख लेना। एग्जामिनर पूछ सकता है आपसे कि कौन सा निम्न में से कौन सा को प्लानर को, सॉरी पैरेलल और को प्लानर मतलब समानांतर और एक ही प्लेन में जो होता है वो शाफ्ट कौन सी है, ये पूछ सकता है, जिसके दांत जो है वो 90 डिग्री पे या सीधे होते हैं। अब मैं इससे आगे चलता हूं, इससे आगे भी अपने पास आता है अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको कहते हैं अपने हेलिकल गियर, ठीक है। हिंदी में बात करूं, मैं हिंदी में देखता हूं तो इसको हिंदी में भी हेलिकल ही कहते हैं, हेलिकल गियर ही कहते हैं हिंदी में भी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये सेम ही होता है, ठीक है। क्या होता है ये एक तो पैरेलल समानांतर और कोप्लेनर होता है, कोप्लेनर होता है, कोप्लेनर गियर है ये, ठीक है। परंतु अब अपने बात करें कि स्पर गियर और हेलिकल गियर में सर अंतर क्या है, उस बारे में अपने डिस्कस करते हैं। तो यहां देख रहे हो ये कुछ इंक्लाइंड है, इसके दांत ये देख रहे हो आप, ये कुछ एंगल पे इंक्लाइंड है, इसके दांत सीधे नहीं है। आप गौर से देखोगे ना इस फिगर को, मैंने इसीलिए फिगर लगाया ताकि आपको समझा सकूं। तो इसके जो दांत है वो इंक्लाइंड है, वो सीधे मतलब एक प्रकार से सीधे नहीं है। कि होना इसको कैसे चाहिए था, होना इसको इस प्रकार से चाहिए था, परंतु ये इंक्लाइंड है, एक एंगल पे इंक्लाइंड होते हैं, इस बात को ध्यान में रखना। मतलब इंक्लाइंड मतलब तिरछे होते हैं। तो इसके तुथ जो होते हैं वो क्या होते हैं, तिरछे होते हैं या इंक्लाइंड होते हैं। इस बात ये मतलब अपने को अलग करता है स्पर गियर से, इस बात को ध्यान में रखना कि है तो एक स्पर गियर की तरह, परंतु इसके जो तुथ होंगे, इसके जो दांते होंगे, इसके जो दांत होंगे वो क्या होंगे, तिरछे इंक्लाइंड होंगे। अच्छा, अभी जो पीछे पड़ा है ये क्या है, ये है अपने पास सिंगल हेलिकल स्पेयर, और एक आता है डबल हेलिकल स्पेयर भी अपने, सॉरी हेलिकल गियर स्पेयर क्यों बोल रहा हूँ मुझे समझ नहीं आ रहा, स्पेयर वो वाला ना एज वाला, वो WWE में होता है। अब देखो थोड़ा सा फिगर, अरे यार पेन नहीं चेंज गलत ले लिया मैंने, थोड़ा सा फिगर बढ़ा हुआ तो यहाँ ये भी नहीं पेन, अच्छा रेड पेन क्या है, नहीं वाइट लेना मेरे में वाइट, हाँ थोड़ा सा फिगर बढ़ा हुआ तो ये देखो यहाँ पे आप समझ पा रहे होगे, ठीक है, कि ये कुछ एंगल पे है कि होना इनको वास्तव में ऐसे चाहिए, परंतु ये कुछ एंगल पे होते हैं, ठीक है, यहाँ पे कुछ एंगल बनता है, कोई कोण बनाया जाता है। इस बात को आप शुक्र है शुक्र है वो मैंने वाइट ले लिया और वो गुम गया था, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखें, दो प्रकार के होते हैं, सिंगल और डबल हेलिकल गियर्स होते हैं, इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। अगला जो गियर है उसे अपने कहते हैं बेवल गियर, ठीक है। हिंदी में मैं बात करूं तो हिंदी में भी इसको बेवल ही कहते हैं, बेवल गियर कहा जाता है इसको। समझ लेना क्योंकि ये समझने वाली बातें, छोटी छोटी बातें हैं, कोई ज्यादा मैं बड़ी बातें तो आपके साथ कर ही नहीं रहा हूँ, कोई मैं मुश्किल वाली बातें भी नहीं कर रहा हूँ। ये कैसा होता है इसको ध्यान में रखेंगे। एक तो ये नॉन पैरेलल होता है, ये आप फिगर में ही देख पा रहे होगे, ठीक है। क्या है, एक का एक्सिस तो ये रही और एक की एक्सिस ये रही, ठीक है। ये कहाँ होता है, ये दुकानों में होता है ना, दुकान के शटर पे लगा होता है। जब आपने वो बाहर से ऐसे ऐसे घुमाते हैं तो वो शटर नीचे आता रहता है, तो वो बेवल गियर होता है, एग्जाम्पल के तौर पे याद रख लेना। परंतु यह इंटरसेक्टिंग भी होता है। इंटरसेक्टिंग को आप कैसे याद कर सकते हो वो आप थोड़ा सा इंटरसेक्टिंग को आप सर्च कर लेना। इंटरसेक्टिंग मतलब जो जो एक्सिस आपस में मिलेगी ना उसको अपने इंटरसेक्टिंग कहते हैं। इस बात को भी आप ध्यान में रखना। यह मतलब ये एक प्रकार से है तो straight bevel gear, straight bevel gear कहते हैं इसको, परंतु ये इसका फिगर कुछ ऐसा ऐसा बनता है कि जिसमें अपने कुछ एंगल पे इसको बनाते हैं ना, तो इसलिए ये इंटरसेक्टिंग है कि इसका मतलब इसका जो एक्सिस है वो कहीं ना कहीं जाके इंटरसेक्टिंग मतलब एक दूसरे से मिलती है। बेवल गियर के बारे में इतनी बातें, ये बात याद रख लेना। नॉन पैरेलल और इंटरसेक्टिंग होते हैं और को प्लेनर होते हैं, को प्लेनर होते हैं, इस बात को ध्यान में रखना। आगे मैं बात करता हूं, आगे मैं डिस्कस करूंगा स्पाइरल। देखो स्ट्रेट बेवल गियर अपने कर चुके हैं, अब मैं बात करूंगा स्पाइरल की। हेलिकल स्पेयर कर चुके हैं, इंटरनल गियर अपने किसी मतलब अपने लिए जरूरी नहीं है, स्पर गियर अपने कर चुके हैं। स्पाइरल बेवल गियर की बात करता हूं मैं, हाँ स्पाइरल गियर कहते हैं इसको, ठीक है। ये कैसा होता है, मतलब ये वही सीन है, एक ऐसा और एक ऐसा गियर होगा, इसके चारों तरफ दांते लगे होंगे, तुथ लगे होंगे, और इसके चारों तरफ भी क्या होंगे, तुथ लगे हुए होंगे। ये इसका एक्सिस है, ये इसका एक्सिस है। ये कैसे होते हैं, ये नॉन पैरेलल मतलब असमानांतर, ठीक है, नॉन इंटरसेक्टिंग, इंटरसेक्टिंग मतलब जो एक दूसरे से मिलते हैं, ये एक दूसरे से मिल नहीं पाते, इसकी एक्सिस, तथा नॉन को प्लेनर गियर का प्रकार होते हैं। इस बात को आप ध्यान में रखेंगे, इस बात को गौर से जो बात कर रहा हूं उस चीज को समझ लेना। पीछे वापस चलता हूं, वापस चलते हैं तो अपने बात करते हैं वर्म गियर और रैक एंड पिनियन के बारे में। हिंदी में भी इसको यही कहते हैं, थोड़ा सा इसके बारे में कंसेप्ट समझ लेना, अदरवाइज कोई भी बात नहीं है। देखो वर्म गियर में क्या हो रहा है और रैक एंड पिनियन में क्या हो रहा है कि रैक एंड पिनियन इस प्रकार से मूव करेगा। ये जो है, मैं आपको फिगर मेरे पास था, तो जो रैक है वो इस प्रकार से मूव करेगा, ठीक है, हॉरिजॉन्टली मतलब रेसिप्रोकेटिंग, यार मेरी फोटो ना रही हो, मतलब ये मूव करेगा रेसिप्रोकेटिंग, हाँ रेसिप्रोकेटिंग को अपने हिंदी में यार क्या कहते हैं मैं भूल गया फिर से, मतलब जिसका मूवमेंट इस प्रकार से हो, ठीक है, हॉरिजॉन्टली वो मूव करेगा और यहां से ये अपने को जो आउटपुट देगा, मतलब जो अपने को मिलेगा वो क्या होगा, वो होगा रोटेटिंग, वो रोटेटिंग होगा, वो क्या होगा, रोटेटिंग होगा, मतलब घूमेगा वो। और ये क्या होगा, नीचे वाला रैक क्या होगा, वो रेसिप्रोकेटिंग होगा। परंतु वर्म गियर में क्या है, दोनों के दोनों गियर ही क्या होंगे, रोटेटिंग होंगे, ठीक है, घूमेंगे। क्योंकि देखो ये जो नीचे वाला गियर है ये अपनी एक्सिस पे इस प्रकार से घूमेगा और उस कारण से ऊपर वाला गियर अपने एक्सिस पे इस प्रकार से घूमेगा। इस बात को आप ध्यान में रख लेना, ये भी नॉन पैरेलल ही होते हैं, ये समानांतर नहीं होते हैं। इस बात को आप ध्यान में रखना। वर्म गियर और रैक एंड पिनियन में ये अंतर है। होप सो आपको थोड़ा सा समझ आ रहा होगा। मैं ऑडियो चेक कर लूँ यार, मैंने ऑडियो नहीं चेक की, मुझे सबसे बड़ा डर है। होप सो इतनी बात आपको समझ में आ रही होगी। थोड़ी सी समझने वाली बातें, एक बार वीडियो फिर से देख लोगे आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। थोड़ा सा अगर आप मेरे को कहते हो कि बुक आपको मैं सेंड कर दूं, मैं वो भी कर दूंगा, ताकि आपको बुक में से और अच्छे तरीके से समझ आ जाए। रैक एंड पिनियन समझ गए ना, इस प्रकार के ये मतलब जो गियर होते हैं, ये तो मूव करेगा, देखो इसका जो मूवमेंट होगा वो तो इस प्रकार से होगा और इसका जो मूवमेंट होगा वो इस प्रकार से होगा, ठीक है। ये रोटेट करेगा और ये रेसिप्रोकेटिंग मूवमेंट करेगा, मतलब इस प्रकार से हॉरिजॉन्टली ये मूव होगा। इस बात को ध्यान में रखें। वो क्या था, एक्सिस की पोजीशन के अनुसार था। आगे अपने बात करेंगे अकॉर्डिंग टू वेलोसिटी, वेलोसिटी के आधार पर अपने बात करेंगे, ठीक है, वेलोसिटी के आधार पर अपने बात करेंगे। सबसे पहले आता है लो वेलोसिटी, मतलब वेग के अनुसार, वेग के अनुसार सबसे पहले आता है लो वेलोसिटी। लो वेलोसिटी में कौन से गियर आते हैं जिनका स्पीड होती है कितना, 3 मीटर प्रति सेकंड से कम। कम स्पीड वाले को अपने किस कौन सी कैटेगरी में रखते हैं, लो वेलोसिटी, कम वेग वाले उसमें रखते हैं। बी बात करें तो मीडियम वेलोसिटी, मध्य वेग, शायद मध्य ही कहेंगे इसको। ये कितना होता है, 3 to 15 metre पर सेकंड तक, ठीक है। जो 3 से 15 मीटर प्रति सेकंड की वेग से गियर चलते हैं उसको अपने किस में रखते हैं, मीडियम वेलोसिटी गियर में रखते हैं, उसको मीडियम वेलोसिटी गियर कहा जाता है। और सी है हाई वेलोसिटी, हाई वेलोसिटी उच्च वेग। वैसे अपना ना एप्लीकेशन यार बन के आ गई है। मैंने क्या हुआ, जब अपनी एप्लीकेशन बन के आई थी तो मैंने ना, उन्होंने मुझे कहा था आप ट्रेनिंग ले लो सर, ट्रेनिंग के आपको सारा कुछ समझ आ जाएगा। मैंने ट्रेनिंग ली नहीं, और उसमें थोड़ी बातें करते हैं यार, मैंने ट्रेनिंग नहीं ली। अब उसमें मुझे क्या प्रॉब्लम आ गई, अब जैसे ही मैं उसको करने बैठा मुझे बहुत सारी बातें मेरे क्वेरीज आई। अब वो कहते सर आप प्लीज दोबारा से ट्रेनिंग लीजिए, आपकी क्वेरीज बहुत ज़्यादा है, मुझे 4 बजे, ठीक है, अभी मुझे उनकी ट्रेनिंग में जाना है। फिर आपका मतलब एप्लीकेशन बन चुकी है, मतलब वो तो पहले की बन चुकी है, मैंने पीडीएफ वगैरह भी डालना चालू कर दिया, तो अगले हफ्ते तक यार अपने शायद तक उस चीज़ को मतलब अपने कवर कर लेंगे, ठीक है।
से ज़्यादा, 15 मीटर प्रति सेकंड से ज़्यादा, उसको क्या कहते हैं, हाई वेलोसिटी गियर कहते हैं। आगे मैं चलता हूं, फटाफट करते हैं। According to the type of gearing, ठीक है, गियर के प्रकार के अनुसार सबसे पहले देखो एक्सटर्नल गियर, बी नंबर आता है इंटरनल गियर, जो अपने पीछे देखे जिसके अंदर होता है, मैं अभी दिखा भी दूंगा। और सी आता है रैक एंड पिनियन, पिनियन के बारे में, बाह्य गियर, यार हिंदी में लिखे ना, बाह्य गियर मैं फटाफट लिख रहा हूं, आंतरिक गियर और रैक एंड पिनियन को अपने वही लिखेंगे। अभी दिखाता हूं। ये जो देखो यहाँ जो आप गियर देख पा रहे हो, इसके अंदर वाली साइड टूथ है, इसके अंदर वाली साइड इसके दांते हैं, तो इसको अपने क्या कहते हैं, इंटरनल। बाकी जितना भी पड़ा है वो सब क्या है, वो सब एक्सटर्नल है। और ये होता है रैक एंड पिनियन, अपनों ने पढ़ चुके हैं, इस बात को आप समझ लेना। ये बात थी अपनी, सब कुछ इंपॉर्टेंट है, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट ना हो, भूलना मत इस चीज को। अब मैं डिस्कस करूंगा जहां से प्रश्न पूछे जाते हैं और जहां पर आप जाके कंफ्यूज होते हो, उन सभी बातों के बारे में डिस्कस करता हूं, आराम से समझाऊंगा। देखो मेरे को कोई जल्दी नहीं है, ये टॉपिक ऐसा जो मुझे खुद को जब मैं पढ़ता था तो मुझे नहीं समझ आया था, परंतु अब मुझे ये समझ आया हुआ है। टर्म्स जितनी भी हैं वो समझा दूंगा, होती क्या है उसके बारे में अपने लिखेंगे, आगे चल के एक एक टर्म्स के बारे में लिख लेंगे ताकि आपका एग्जाम में प्रॉब्लम ना हो। लिखना जरूरी है, लिखना मत छोड़ना, सभी चीजें लिखा करो। अब देखो अपने सामने क्या सीन है, ये दो गियर है, एक और दो। ये क्या है, दो गियर है, इसको क्या कहते हैं अपने दो गियर, मतलब टॉपिक का नाम क्या है, टर्म यूज इन गियर, मतलब क्या उनके नामांकन, उनके नाम क्या क्या यूज होते हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूं आपके सामने अडेंडम सर्किल के बारे में। अडेंडम सर्किल के बारे में सबसे पहले मैं बात करूं अडेंडम सर्किल के बारे में या अडेंडम के बारे में, जो भी आप कहना चाहो। नहीं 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 नहीं, अडेंडम छोड़ो, अडेंडम छोड़ो, थोड़ा सा रुको। मैं सबसे पहले बात करूंगा पिच सर्किल के बारे में। अब आ जाओ यहाँ पर, मैं इसको पेन ले रहा हूं ब्लैक। ये जो सर्किल है, ठीक है, पिच सर्किल, यहाँ पे पिच सर्किल बनाया गया है।
अब आप कहोगे सर पिच सर्किल होता क्या है वो बताइए। सबसे पहले यह एक काल्पनिक सर्किल है, ठीक है। क्या है ये? एक काल्पनिक सर्किल है। अपने ये मानते हैं कि पिच सर्किल पर ही, यहाँ पे देखोगे ना, यहाँ पिच सर्किल पर ही जो दांत है, जो तुथ है, ठीक है, वो एक दूसरे से मैच होते हैं, मतलब एक दूसरे जुड़ते हैं। तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है, काल्पनिक सर्किल कहा जाता है। कि जब दूसरा जो दांत आएगा वो यहाँ तक ही, ठीक है, यहाँ पर ही वो आके जुड़ेगा, कुछ ऐसे तरीके से रुको कि वो यहाँ पर ही आके उस चीज का मतलब वो जो तुथ होगा वो जुड़ेगा, ठीक है। काल्पनिक सर्किल होता है पिच सर्किल, इस बारे में आप ध्यान रखना, इस बारे को आप भूलना मत। अब मैं बात करता हूं अडेंडम सर्कल, डिडेंडम सर्कल क्या होता है, टोटल डेप्थ। अब आपको समझ आ जाएगा। पिच सर्किल आप ध्यान में रखोगे, एक काल्पनिक सर्किल है जिसे अपने मानते हैं कि वास्तव में उसके ऊपर ही जो गियर, जो दो गियर है वो वास्तव में उसी के ऊपर मर्ज हो रहे हैं, उसी के ऊपर मैश हो रहे हैं, उसी के ऊपर घूम रहे हैं। पिच सर्किल समझ लिया तो सब कुछ समझ आ जाएगा। अब एक सर्किल आता है, उसको कहते हैं अडेंडम सर्किल। ये जो ऊपर ही ऊपर आप सर्किल देख रहे हो, जो उसके अपर फेस से होते हुए जो गियर के, ठीक है, ये जो गियर है उसके ऊपर ऊपर वाले हिस्से से होते हुए जा रहा है, इसको अपने सर्किल को अपने क्या कहेंगे, अडेंडम सर्किल, ठीक है। मतलब वह सर्किल जो गियर के ऊपर ही, मतलब मैक्सिमम हाइट के ऊपर से जाए, उसको अपने क्या कहेंगे, और उसको अपने अडेंडम सर्किल कहेंगे। उसके बाद में एक सर्किल और आता है, उसके बारे में मैं डिस्कस करता हूं आपसे। ये जो सर्किल आप देख रहे हो ना, उसके तीन चीजें आप समझ लेना, अडेंडम, डिडेंडम और पिच सर्किल। ये जो सर्किल नीचे एक एक करके कंफ्यूज मत होना, आराम से बढ़ा रहा हूं, फिर बाद में रिपीट कर दूंगा। ये जो सर्किल आप देख रहे हो इसको अपने कहेंगे डिडेंडम सर्किल। ये लिख रखा, हिंदी में भी यही कहते हैं, घबराना मत, हिंदी में सर्किल को वृत्त कहते हैं, इस बात को ध्यान में रख लेना, अन्यथा बाकी सभी चीजें बराबर ही हैं। डिडेंडम सर्किल की बात करूं, गियर के निचले तले, मतलब यहाँ जो सबसे लोएस्ट नीचे वाला तला होगा ना, ठीक है, ये जो गियर है इसके ऊपरी हिस्से को तो अपने एडेंडम कहेंगे और नीचे वाले तले को अपने क्या कहेंगे, डिडेंडम सर्किल कहेंगे। दो बातें आप समझ लेना, इस बात को कंफ्यूज मत होना। यहाँ भी लिख रखा है, ये लिख रखा है डिडेंडम सर्किल। पेन चेंज करता हूँ, फिर आगे समझाता हूँ। समझना लिखवा दूंगा, लिखवाने वाली बात बाद में है, आराम से बैठो, पहले समझो, समझना जरूरी है। स्किप कर लिया तो आपकी मर्जी है, मैं कुछ नहीं कहता।
पिच सर्किल से, यहां देखो, पिच सर्किल से अडेंडम सर्किल की दूरी को अपने क्या कहते हैं, ठीक है, उस दूरी को अपने क्या कहते हैं, उस दूरी को अपने कहते हैं अडेंडम, याद रख लोगे। और पिच सर्किल से डिडेंडम सर्किल की दूरी को अपने क्या कहेंगे, उसको सर अपने कहेंगे डिडेंडम कहेंगे, ये भी याद रख लोगे। पांच बातें मैंने बताई है, पिच सर्किल क्या होती है, addendum circle, dedendum circle, addendum और डिडेंडम क्या होता है, पता नहीं क्या हो रहा है, उस बात को आप ध्यान में रखना, ठीक है। अब मैं आगे चलता हूं, आगे अपने बात करेंगे इसी के ऊपर एक ये सर्किल हो रहा है, उसको खत्म करके फिर आगे चलते हैं। ये सर्किल देख रहे हो, ठीक है, ये सर्किल के बारे में बात करता हूं। इस सर्किल को कहते हैं क्लियरेंस या वर्क डेप्थ सर्किल। हिंदी में मैं थोड़ा सा देखूं तो मैंने कहाँ लिख रखा था, गियर्स के बारे में मेरे को कहीं ना कहीं लिखा हुआ था। अवकाश, अवकाश वृत्त कहेंगे इसको, इसको क्या कहेंगे, अवकाश कहते हैं। क्लियरेंस को क्या कहते हैं हिंदी में, अवकाश कहते हैं। इस बात को ध्यान में रख लेना। चलिए बात करता हूं अवकाश, अवकाश पता नहीं अवकाश क्या होता है, फिर अपने अवकाश सर्किल के बारे में, वर्किंग डेप्थ सर्किल के बारे में अपने डिस्कस करेंगे। हिंदी में नहीं दे रखा, हाँ दे रखा भाई, दे रखा, दे रखा, दे रखा, कार्यकारी गहराई वृत्त, ठीक है, कार्यकारी गहराई वृत्त के बारे में अपने बात करें। क्लियरेंस क्या होती है, देखो जब इन दोनों गियर के, गियर नंबर 1 और गियर नंबर 2, जब इन दोनों गियर के बीच में गियर आएगा तो यहां तक ही, मतलब मैं मानता हूं कि यहां पर ये रेड एरिया पे दूसरा गियर आ गया, ठीक है, और यहां पे नीचे जो ये एरिया बच जाएगा ना, ठीक है, ये इतनी बात आप समझ गए ना, मैं इस चीज को रेज कर रहा हूँ, रुक जाओ रुक जाओ, मैं इस चीज को रेज कर रहा हूँ। अब सुनो आराम से, एक एक पॉइंट पे बात करेंगे ना। अपना पिच सर्किल हो गया, ये हो गया, ये हो गया, इस पे सर्किल लगा लेता हूं मैं, ये भी हो गया डिडेंडम सर्किल। देखो यहाँ पे मैं क्या कह रहा हूँ, यहाँ पे एक गियर आता है, ठीक है, वो मैच हो जाता है यहाँ पर, यहाँ पर कुछ क्लियरेंस बच जाती है, कुछ अवकाश बच जाता है, ठीक है, उसको अपने क्या कहते हैं, क्लियरेंस कहते हैं। और वहां पर जो सर्किल बनता है उसको क्या कहते हैं, क्लियरेंस सर्किल कहा जाता है। इन दो बातों को आप ध्यान में रखना, इस दो बातों पे आप कंफ्यूज मत होना। क्लियरेंस और क्लियरेंस या वर्किंग डेप्थ सर्किल इसको अपने कहते हैं, इस बात को आप ध्यान में रखेंगे, इस बात में कोई कंफ्यूज नहीं होगा। Then अपने बात करते हैं टोटल डेप्थ, कुल गहराई के बारे में, कुल गहराई के बारे में, ठीक है। कुल गहराई क्या होगी, अडेंडम प्लस डिडेंडम। क्या, एक सेकेंड, अडेंडम प्लस डिडेंडम को अपने क्या कहेंगे, टोटल डेप्थ कहेंगे। समझ पा रहे हो गए आप? फिगर अपने पास सामने फिगर भी पड़ा है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक की डेप्थ को अपने क्या कहेंगे, टोटल डेप्थ कहेंगे, ठीक है। इस बात को आप समझ गए होगे। अब मैं बात करता हूँ सर्कुलर पिच क्या होता है। पिच अपने से नॉर्मली पूछा जाता है, पिच सर्किल डायग्राम और सर्कुलर पिच, इन दो तीन चीजों का कंसेप्ट है जो अपने से पूछा जाता है बार बार। पिच क्या होता है, पहले गियर का स्टार्टिंग और दूसरे गियर की स्टार्टिंग की दूरी को अपने क्या कहेंगे, पिच कहेंगे। मैं फिर इरेज कर देता हूँ, मैं सब कुछ इरेज कर रहा हूँ, वापस से इसको समझाऊंगा। यहां से और यहां की दूरी को मैं क्या कहूंगा, पिच कहूंगा, मतलब सर्कुलर पिच कहूंगा, सर्कुलर पिच कहूंगा। इस बात को भी आप समझ गए होंगे, किसी को कोई प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होगी, इतना भी आप समझ गए। सर्कुलर पिच को हिंदी में क्या कहेंगे, वर्तीय पिच कहते हैं, वर्तीय पिच। सर्कुलर मतलब वर्त और पिच मतलब पिच ही रहेगा। टेक्निकल टर्म्स इसमें सारी जितनी भी है वो हिंदी इंग्लिश दोनों सेम है। अच्छा, अब उसके आगे जो बातें रहेगी अभी मैं उसके बारे में बात करता हूँ। एक था टोटल डेप्थ, ये पढ़ लिया। आगे बात करते हैं वर्किंग डेप्थ, कार्यकारी गहराई, ये मेरे दिमाग से निकल गया था। वो क्या होता है, टोटल डेप्थ तो क्या होता है, एडेंडम प्लस डिडेंडम को अपने टोटल डेप्थ कहेंगे। परंतु अडेंडम टू क्लियरेंस तक को अपने क्या कहेंगे, ठीक है, मतलब अपने addendum plus dedendum minus clearance कर देना, तो अपने पास क्या निकलेगा, वर्किंग डेप्थ निकलेगी। ये थोड़े से टर्म्स है जो याद रखना, प्लस माइनस वाला, ठीक है, इस चीज को भी आप ध्यान में रख लेना। ये ऊपर वाला जो फेस है, ठीक है, इसकी जो विड्थ है उसको फेस विड्थ कहते हैं। इस चीज को क्या कहते हैं, फेस कहते हैं। इसको टॉप लैंड कहते हैं, जो ऊपर वाला हिस्सा होता है टॉप लैंड उसको कहा जाता है। अदर चीजें क्या रहेगी, ये जो इन दोनों के मध्य है, जो दोनों गियर के एंडिंग और स्टार्टिंग के मध्य जो दूरी होगी उसको अपने क्या कहेंगे, टूथ फेस कहेंगे। इस बात को भी ध्यान में रखोगे। और यहां से यहां तक की जो दूरी होगी उसको क्या कहेंगे, थिकनेस, मोटाई कहेंगे। किसकी, टूथ की थिकनेस कहेंगे। ये टर्म थी जो आपको समझनी थी, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, मैं उसकी बात कर लेता हूँ, रुको। पिच सर्किल पढ़ के जाना, सर्कुलर पिच पढ़ के जाना, total depth, clearance, dedendum circle, addendum circle, ये सब पढ़ के ही जाना है आपको, ये सब भूलना मत। टूथ स्पेस भी पढ़ना ये भी जरूरी है। बाकी अदरवाइज वर्किंग डेप्थ, हाँ कंफ्यूज हो गए टोटल डेप्थ और वर्किंग डेप्थ में आप कंफ्यूज हो गए, उस चीज में कंफ्यूज मत होना, इस बात को गौर से रख लेना। अभी क्या है, मैं आपको थोड़ी डेफिनेशन वगैरह लिखा देता हूँ, इसको रिपीट कर लेना, अदरवाइज आप नहीं तो आप गोल हो जाओगे, भांडा आपका गोल हो जाएगा। सबसे पहले मैं बात करूंगा पिच सर्किल के बारे में, पिच सर्किल के बारे में, ठीक है। आप पिच वर्त के बारे में मैं डिस्कस करता हूं। पिच वर्त क्या होता है? यह एक इमेजिनरी वर्त, काल्पनिक वर्त है जो गियर को एक्चुअल रोलिंग एक्शन, गियर की एक्चुअल रोलिंग एक्शन को दर्शाता है। जो बुक्स में डेफिनेशन है उससे आसान भाषा में करके आपको समझा रहा हूं। क्या है कि यह एक इमेजिनरी वर्त है जो गियर के एक्चुअल रोलिंग एक्शन को दर्शाता है। दूसरी टर्म आती है, बी टर्म आती है अपने पास पिच सर्किल डायग्राम, और सॉरी पिच सर्किल डायमीटर, ठीक है। पिच वर्त व्यास अपने इसको कहते हैं। कुछ भी नहीं है, जो ये सर्किल है, ठीक है, उसके डायमीटर को अपने क्या कहेंगे, pitch circle diagram, pitch circle के व्यास को कहते हैं, को पीसीडी कहते हैं, एमसीडी व्यास को क्या कहते हैं, व्यास मतलब डायमीटर को क्या है, पिच सर्किल डायमीटर क्या होता है, पीसीडी अपने इसको डिनोट करते हैं। ज्यादातर पीसीडी ही आपको कई बार एग्जाम में देखने के लिए मिल सकता है, जहां आपसे कोई मतलब फॉर्मूला वगैरह पूछे वहां पीसीडी लिखा हुआ आ सकता है। पिच सर्किल के व्यास को अपने क्या कहते हैं, पिच सर्किल डायग्राम कहते हैं। उसके बाद में आगे मैं बात करूं जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है मैं उसके बारे में बात करूंगा, ज्यादा अपने उस चीज में घुसेंगे नहीं कि डेप्थ में नहीं घुसेंगे, क्योंकि डेप्थ में इतना घुसने का मतलब नहीं है, क्योंकि वो नॉर्मल चीजें हैं जो बाकी रह जाएंगी, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उसके बारे में डिस्कस। अडेंडम क्या होता है और अडेंडम सर्किल, अडेंडम सर्किल दोनों आप अडेंडम सर्किल भी इसको स्लैश लगा के सर्किल भी लिख लेना, ठीक है, वर्त भी लिख लेना, दोनों चीजें बता रहा हूँ, ठीक है। अडेंडम क्या होता है, सबसे पहले पिच सर्किल से टूथ के टॉप के मध्य की दूरी, दूरी, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, अपने अडेंडम कहते हैं। कोई भी नहीं पूछेगा फिर भी अपने को याद रखना चाहिए सर्किल क्या है। तो वहां पर जो एक सर्किल बनाया जा सकता है, काल्पनिक सर्किल आप उसको नहीं कह सकते हो क्योंकि वो वास्तव में होता है कि अपने एक सर्किल उसको बनाएंगे तो उसको अपने क्या करेंगे, अडेंडम सर्किल कह देंगे। हिंदी में सेम होता है, हिंदी में कंफ्यूज मत होना। डिडेंडम सर्किल के बारे में बात करता हूं मैं कि सर डिडेंडम सर्किल क्या होता है, कुछ नहीं होता। क्या होता है, डिस्टेंस बिटवीन किसके अंदर, पिच सर्किल, मतलब पिच सर्किल मतलब क्या, pitch worth to the bottom of the tooth, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, अडेंडम सर्किल क्या है, उसके ऊपर जो सर्किल बन जाएगा उसको अपने अडेंडम सर्किल कह देंगे, डिडेंडम सर्किल कह देंगे। अब मैं बात करता हूँ, अब आपके काम की चीजें आने चालू हो रही हैं, ठीक है। सर्कुलर पिच के बारे में डिस्कस करता हूँ जो अपनों ने पढ़ा था। होता क्या है ये, डिस्टेंस, डिस्टेंस मतलब क्या, दूरी, बिटवीन मतलब क्या, मध्य है, किसके मध्य है, starting of one tooth to next. रुको समझाता हूं। पहले गियर की स्टार्टिंग से दूसरे गियर की स्टार्टिंग के मध्य की दूरी को अपने क्या कहते हैं, सर्कुलर पिच कहते हैं। इसके बारे में जो याद करने वाली बात है वो लिख लो, PC is equal to pi D upon में टी, यह इसका फॉर्मूला होता है। मोस्ट इंपोर्टेंट चीज बता दी आप, आज के दिन की सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आपके लिए ये, PC is equal to pi D upon में टी। 2013 में ये आया हुआ है, ठीक है, 2013 में ये प्रश्न आया हुआ है आपके। डी मतलब क्या है, पीसीडी है वो, ठीक है, क्या है, पिच सर्किल डायग्राम है, और सॉरी डायामीटर है, ठीक है, पिच वर्थ व्यास है, उसको अपने क्या कहते हैं, पिच वर्थ व्यास कहते हैं। टी इसमें क्या है, number of tooth on the wheel, मतलब दांतों की संख्या, दांतों की संख्या से डिनोट करते हैं। इस बात को भी आप ध्यान में रख लोगे, कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। आगे एक टर्म आती है वो भी देखना, वो अपने उसमें नहीं लिख, अपने नहीं पढ़ी है, डायमीटरल पिच, व्यास, हिंदी में कहते हैं इसको व्यास ही है, पिच इसको कहा जाता है। आज आपको मतलब इस हफ्ते में आपको ये पूरे का पूरा जितना सेशन है ये अपने खत्म कर देंगे। इस हफ्ते के बाद में आपका आईसी इंजन चालू हो जाएगा। सिलेबस की टेंशन मत लेना, मेरी टेंशन है, मैं बार बार ये चीज कहता हूँ। हाँ, कुछ बच्चों का यार एक कंफ्यूजन थी, मैं उस कंफ्यूजन को अभी ही लेके चलता हूँ। मेरे को जब याद जो बात आ जाती है मैं उसको कवर करता हुआ चलूंगा।
चलो ये कर लें, उसके बाद में अपनी बात करते हैं। डायमीटर पिच क्या होता है, लैंग्वेज में लिख लेना, मैं आपको समझा देता हूं। PD is equal to क्या होता है, T upon में D, ठीक है। क्या होता है, T upon में D होता है। क्या डायमीटर पिच, व्यासीय पिच कुछ अभी अपनों ने क्या पढ़ा था, सर्कुलर पिच क्या होता है, पाई D upon में T होता है। मैं पाई को इधर ले जाता हूँ, मैं कह देता हूँ pi sorry PC pi is equal to D upon में T। क्या मैं इस चीज को ये भी लिख सकता हूँ क्या, PD is equal to pi PC मैं लिख सकता हूँ। आप कह दोगे सर आप लिख सकते हो, आपने अब कह दिया तो आप इस चीज को कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। इतनी बात आप सभी लोगों के क्लियर होगी होगी, इस बात में किसी को कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। अब आगे चलते हैं, तीसरी टर्म आती है मॉड्यूल। मॉड्यूल हिंदी में इसको कैसे लिखते हैं, मॉड्यूल, ठीक है। लैंग्वेज में लिखना हो तो क्या कहते हैं, व्यासीय पिच किसे कहते हैं, it is the ratio of tooth to the PCD, मतलब पिच सर्किट डायग्राम, और ये डिनोट किया जाता है mm, ठीक है। उस चीज को भी अपने mm में करेंगे। मॉड्यूल की बात करता हूं अभी मैं। मॉड्यूल क्या होता है, it is the ratio of PCD to the number of tooth, मतलब पिच सर्किल डायग्राम वह दांतों की संख्या के अनुपात को कहा जाता है मॉड्यूल। मैं इसको एम से डिनोट करते हैं, उस बात को ध्यान में रख लेना। mm क्या है इसका मतलब यूनिट है, याद रखना। mm वो मत समझ लेना आप इसको डिनोट किया जाता है। एम क्या है इसका, इसको डिनोट करते हैं, इसको मतलब दर्शाते हैं। होता क्या है वो देखो, M is equal to D upon में T होता है, इस बात को ध्यान में रख लेना। यही से आपके पिछली बार प्रश्न बना था 2013 में, ठीक है। D upon में T, क्या मैं इस चीज को लिख सकता हूँ क्या 1 अपॉन में M? आप कहोगे सर लिख सकते हो, ठीक है। क्या मैं इस चीज को लिख सकता हूँ क्या पाई इंटू में M? तो आप कहोगे सर आप लिख सकते हो। इस प्रकार से थोड़ा सा रिलेट करके पढ़ लेना। आपके टोम की बुक में ये एमसीक्यूज नहीं दे रखा था मैंने, इसलिए आपको अलग से बता दिया। 2013 के एग्जाम में ये एमसीक्यूज आया हुआ है, आपका एग्जाम भेजा हुआ है शायद मैंने, तो आप वो वहां से इस चीज को देख लेना। आगे मैं चलता हूं, आगे मैं बात करूंगा आपसे टोटल डेप्थ के बारे में। टोटल डेप्थ के बारे में क्या होता है वो, अडेंडम प्लस डिडेंडम को अपने क्या कहते हैं, टोटल डेप्थ। वर्किंग डेप्थ क्या कहते हैं, addendum plus dedendum minus clearance को आगे मैं बात करूं क्लियरेंस क्या होता है उसके बारे में, अवकाश क्या होता है। देखो मैं लैंग्वेज में लिखता हूं, जब गियर मैश होते, मैश मतलब एक दूसरे से मिलते हैं, होते हैं, तो एक गियर के टॉप और दूसरे के बॉटम, बॉटम मतलब तले की दूरी को अपने क्या कहते हैं, क्लियरेंस कहते हैं। मतलब अगर मेरे हाथ दिख रहा है कि ये मिला, ठीक है, मिलने के बाद में ये ऐसे आगे चला जाएगा, यहाँ से ये मिला, ये मिला, और यहाँ पे नीचे जो क्लियरेंस रह जाएगी एक गियर का टॉप और दूसरे के बॉटम के दोनों बीच में जो क्लियरेंस रह जाएगी उसको अपने क्या कह देंगे, उसको अपने डिनोट कर देंगे क्लियरेंस से। अदर अब आपके पास जो छोटी मोटी टर्म्स है मैंने आपको वो वही समझा दी है पीछे ही, ठीक है। हाँ, तो टूथ स्पेस क्या होता है, फेस क्या होता है, टूथ की थिकनेस किसे कहते हैं, वो सब आपको ये चीज नॉर्मल है, वो आप सभी कर लोगे। इतनी बात आप सभी लोग समझ गए होंगे, ठीक है। आज का सेशन अपने यहीं पर एंड करेंगे, कुछ ज़्यादा कितना टाइम हो गया, 44 मिनट का सेशन है, कोई लंबा चौड़ी बात मैंने करी नहीं है। नहीं, आपने एक चीज़ और भी लिख लो, रुको, हाँ एक चीज़ और भी लिख लो, मैं आपको वो लिखवा देता हूँ अभी, क्योंकि फिर बाद में आप कहोगे सर आपने वो नहीं लिखवाया। वैसे आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे इंपॉर्टेंट नहीं लगता, पर आप फिर भी लिख लो। System of gear tooth, sorry system of gear tooth, ठीक है। तीन चार बातें हैं उस चीज़ के बारे में, उस चीज़ को मतलब याद कर लेना कौन कौन से सिस्टम होते हैं, अदरवाइज आपसे कोई इतना ज़्यादा मतलब एग्जाम में पूछा नहीं जाता। एक तो होता है 14.5 डिग्री कंपोजिट सिस्टम, ठीक है। ये कहाँ यूज होता है अपने उसके बारे में बात करें तो ये होता है जनरल पर्पज। हाँ रुको, मैं इसको हिंदी में लिख सकता हूँ ना, तो मैं हिंदी में लिख देता हूँ। कहाँ यूज किया जाता है तो इसको यूज किया जाता है सामान्य प्रयोग वाले गियर्स में, कि मतलब जो जनरली जितने भी गियर देखते हो वो इसी सिस्टम के ऊपर वर्क करते हैं, ठीक है। इस बात को आप ध्यान में रखना। दूसरा अपने पास आता है 14.5 फुल डेप्थ, देखो हिंदी में नहीं मिला, इन्वोल्यूट सिस्टम, ठीक है। 14.5 degree full depth involuted system, ये कहाँ यूज होता है, इसको अपने यूज करते हैं, कहाँ पर यूज करते हैं, जनरली General use in helical and spur gear में, स्पर गियर में अपने इस चीज को यूज में करते हैं, इस बात को भी आप ध्यान में रखोगे। तीसरा जो सिस्टम आता है उसको अपने कहते हैं 20 degree full depth involute system, ठीक है। क्या कहते हैं 20 degree full depth involute system. देखो प्रेशर एंगल को 14.5 डिग्री से 20 डिग्री तक बढ़ाने पर हमें स्ट्रोंगर टूथ प्राप्त होते हैं, ठीक है, होते हैं। इससे अपने को क्या है, स्ट्रोंगर टूथ अपने को क्या प्राप्त होते हैं यदि अपने प्रेशर एंगल को बढ़ाते हैं 14 से 20 डिग्री पर। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे इंपॉर्टेंट नहीं लगता, पर करवाना मेरा फर्ज है, जो आपके एग्जाम में आ सकता है वो बातें मैं करवाता हुआ चलूंगा। तब इन्वोल्यूट सिस्टम, ठीक है, 20 डिग्री स्टब इन्वोल्यूट सिस्टम सबसे ज्यादा मजबूत दांत होते हैं जो हैवी लोड के लिए यूज होते हैं, ठीक है। Strong to take heavy load, ठीक है, इस बात को भी आप ध्यान में रखना। यहाँ हो गया अपना एक मतलब पूरा एक सेशन कंप्लीटेड हो चुका है। अभी गियर पूरा नहीं हुआ, मैं पहले ही कह रहा हूँ गियर पूरा नहीं हुआ, गियर ड्राइव पड़ा है अभी, ठीक है, जिसमें अपने सिंपल, कंपाउंड, इन्वर्टेड, एपीसाई के लिए 4 पढ़ेंगे। ये 30 मिनट के अंदर अंदर मैं खत्म करवा दूंगा, ठीक है, 30 मिनट से ज़्यादा का खेल नहीं है इसको पढ़ना। तो गियर ड्राइव अपने अगली वीडियो में करेंगे। आपकी वीडियो छोटी ही रखने की कोशिश की जाएगी कि आपको छोटी वीडियो दी जाए, ज़्यादा वीडियो डाल दूंगा मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर अपने थोड़ा टाइमिंग कम करेंगे, टाइमिंग कम करके चलेंगे। अच्छा, अब मेरा प्रश्न था, मतलब सॉरी आप लोगों का कंफ्यूजन था कि सर मोटर व्हीकल एक्ट, ठीक है, मोटर व्हीकल एक्ट, देखो मैं सीधी सी बात कहता हूँ, मैं बड़ा डायरेक्ट फॉरवर्ड बात कहता हूँ आप सभी को, मेरे को मोटर व्हीकल एक्ट नहीं आता, मुझे पढ़ना पड़ेगा। मैं क्या पता अच्छे लेवल का पढ़ाऊँ ना पढ़ाऊँ, मैं हमेशा एक ही बंदे को रिकमेंड करता हूँ आपको, मन्नू एकेडमी को, ठीक है।
अकेडमी को मैं रिकमेंड करता हूँ। यूट्यूब चैनल है उनका, इसी नाम से है, मन्नू अकेडमी से। आप जाइए, उससे बेस्ट और उससे अच्छा कंटेंट आपको motor vehicle act, central motor vehicle rule, जितना भी अपने 7th number का टॉपिक है ना, उसका सारे का सारा आपको ये बंदा करवा देगा। मैं कहता हूँ मेरे मतलब आपको मल्टीटास्किंग बनो अपने आप में, ठीक है। मसा मसा अपने पास बहुत मुश्किल से मौका, मतलब एक अभी उम्मीद है, वो रोशनी दिख रही है पर वो ज़्यादा पास नहीं है, वो काफ़ी दूर है, अभी थोड़ा सा समय लगेगा वैकेंसी को आने में। जिस प्रकार से प्रोसेसिंग चल रही है उस हिसाब से मैं कह रहा हूँ। मनु अकेडमी को फॉलो करो, मैं वास्तव में कहता हूँ वो बंदा आपको एक्सपर्ट बना देगा मोटर व्हीकल एक्ट वगैरह में, सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल में, जितना अदर रूल्स जो है, रोड विटनेस वगैरह, जितना भी अपने टॉपिक है उसमें वो बंदा आपको अच्छा कर देगा। सिग्नल वगैरह सभी जितने भी अपने कोई भी मतलब अपने ट्रैफिक से रिलेटेड जितना भी पोर्शन है आप उस बंदे से करो, मैं उनको रिकमेंड करता हूँ। साथ में उन्होंने टेस्ट भी दे रखे हैं, वो फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट भी देते हैं, आप वो टेस्ट भी आप ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर टेस्ट भी आप दीजिए। यदि कोई व्यक्ति अच्छा करता है, देखो मेरा कोई ऐसा नहीं है कि मैं उनको जानता हूँ, मैं उनको नहीं जानता, परंतु वो अच्छा पढ़ाते हैं। मैं भी उनसे पढ़ा हूँ, मैंने भी उनसे मोटर व्हीकल एक्ट पढ़ा था, ठीक है। सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल अभी तक मैंने नहीं पढ़ा, तो मैं उनको ही रिकमेंड करता हूँ कि आप मोटर व्हीकल एक्ट आप वहाँ जाके पढ़िए। अपने जब भी पेड भी आएगा तो पेड में अपने सिर्फ और सिर्फ इसके क्या करेंगे, एमसीक्यूज पर ही फोकस करेंगे, ठीक है। जो आपके मास्टर टेस्ट में मोटर व्हीकल एक्ट के एमसीक्यूज ही अपने जो देंगे, क्योंकि मोटर व्हीकल एक एक्ट ऐसा है ना जिसको आप समझा नहीं सकते, आपको वो रटना ही पड़ेगा, आपको वो एक्ट वगैरह सब उसके सेक्शन वगैरह जो है वो आपको रटने ही पड़ेंगे। उस चीज में मैं आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकता, वास्तविक बात ये है। फिर भी आप मन्नू अकेडमी ज्वाइन कीजिए, वो आपको अच्छा करवा देंगे। वो यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहे हैं तो अच्छी बात है, आप उन बंदों को फॉलो कर सकते हो, वो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। यही अपना सेशन एंड करते हैं अपने, ठीक है। इसके अगली क्लास, अगली वीडियो गियर ड्राइव होगी, ठीक है। अच्छा, अगर अपने डिस्कस करें, सॉरी, यदि अपने डिस्कस करें सिलेबस के बारे में ना, ठीक है, तो रह क्या गया, गियर ड्राइव अभी हो जाएगी, गियर ड्राइव रहेगी आपकी, ठीक है। गियर अपनों ने कर लिया परंतु गियर ड्राइव रहेगी। फ्रिक्शन क्लचेज रह गए हैं एक दिन के अंदर। फ्रिक्शन क्लचेज में क्या है ना, मैं आपको उनकी वर्किंग नहीं समझाऊंगा, ठीक है। वर्किंग अपने कहाँ समझेंगे, वर्किंग अपने समझेंगे यहाँ पर, पावर ट्रांसमिशन ऑफ सिस्टम में समझेंगे, ठीक है। इस टॉपिक में अपने जाके वर्किंग समझेंगे, यहाँ पर अपने सिर्फ और सिर्फ उसकी टेक्निकल नॉलेज लेंगे कि टेक्निकल में उसमें कौन कौन से फॉर्मूला आते हैं जो टॉम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। रोलिंग फ्रिक्शन 15 मिनट का टॉपिक है यार, कोई बड़ा नहीं है। वाइब्रेशन एक दिन में पूरा आ जाएगा। शॉक एब्जॉर्बर आपको नहीं करवाऊंगा अभी के लिए, इस चीज़ को मैं नहीं करवाऊंगा क्योंकि मुझे जब तक एक सेटिस्फेक्शन नहीं होता, मुझे अच्छी वाइब्स नहीं आती कि मैं आपको करवाने योग्य हो चुका हूँ, तब तक मैं वो टॉपिक नहीं करवाऊंगा। मुझे शॉक एब्जॉर्बर अभी तक ये नहीं लगता कि मैं आपको पढ़ाऊँ कैसे। हाँ, सस्पेंशन सिस्टम के अंदर भी अपने उस चीज़ को थोड़ा सा देख लेंगे। हाँ, कहाँ गया सस्पेंशन सिस्टम, ये रहा, ठीक है। सस्पेंशन सिस्टम के अंदर अपने उस चीज़ को देखेंगे शॉक एब्जॉर्बर को, परंतु यहाँ पर अभी आपको ये स्किप करते हुए सीधा अपने मूव करेंगे आईसी इंजन के ऊपर, ठीक है। आईसी इंजन के ऊपर मूव करेंगे, मतलब इस हफ्ते में आपका ये पूरा टॉपिक हो जाएगा। ये एक दिन का टॉपिक है, वाइब्रेशन एक दिन का है और रोलिंग फ्रिक्शन भी एक दिन का है, और गियर स्पीड रेशो आपका साथ के साथ चल रहा है। बेल्ट के लिए मैंने करवा दिया, गियर के लिए मैं साथ में करवा दूंगा, और उसके बाद में ये पूरे का पूरा टॉपिक खत्म हो जाएगा। मतलब ये वीक के बाद नेक्स्ट वीक में अपना क्या चालू हो जाएगा, नेक्स्ट वीक में अपना आईसी इंजन स्टार्ट हो जाएगा। ध्यान रखना ये जो तीन टॉपिक हैं ये तो बहुत ईजी है, ठीक है। इसमें थोड़ा सा जो चेंजेस है वो मतलब थोड़ा सा वेरिएशन अपने को इस टॉपिक में देखने के लिए मिलेगा। ऊपर वाले तो वही यूनिवर्सल चीजें हैं यार जो हमेशा चलती आ रही हैं। विविध में आप ध्यान में रखोगे ड्राइविंग इंस्पेक्शन, रोड टेस्टिंग of motor vehicle, road worthiness requirement of motor vehicle, important provision of motor vehicle act and rules, ये आप मन्नू अकेडमी से कीजिए। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, मन्नू अकेडमी से कीजिए। अच्छा, रही बात इंग्लिश आप उत्कर्ष ओझा, पता नहीं कौन से एक सर हैं, उत्कर्ष Classes की देख सकते हो। जब भी आप सर्च करोगे इंग्लिश ग्रामर प्लेलिस्ट तो आपको उत्कर्ष की एक प्लेलिस्ट सामने आ जाएगी। वो सर बहुत ही बेस्ट पढ़ाते हैं, आप इस बात को ध्यान में रखना। हिंदी की बात करूं तो उत्कर्ष से ये भी आप कंटिन्यू कर सकते हो, उत्कर्ष को ही आप करना। और ये चीज़ें आप जहां से भी आप प्राप्त कर सको, इन चीज़ों का कोई लिमिटेशन नहीं है, ठीक है, लिमिटेशन नहीं है। जहां से भी आप जिस भी बंदे से जो भी एक, अगर आपको चार वीडियो देखने से अलग अलग चार पॉइंट प्राप्त हो रहे हैं ना, ठीक है, तो वो चारों पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इस बात को ध्यान में रखना, जितना ज़्यादा हो सके उस चीज़ को करते रहो। चलिए आज का सेशन यहीं ख़त्म करते हैं। लाइक करना, वीडियो शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, Telegram ज्वाइन करना। होप आपका दिन अच्छा जाए। धन्यवाद।